अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज हम आपके लिए बहुत मज़े की रेसिपी लेके आए हैं Starters की। जितने ही बाहर से क्रिस्पी बनते हैं, अंदर से उतने ही सॉफ्ट होते हैं। तो बस अगर आप चाहते हैं कि आपके भी Starters इसी तरह बने तो वीडियो के एंड तक देखें। तो सबसे पहले हमने तैयार करनी है डो। उसके लिए हमने लिया है एक कप मैदा। ऑयल लेंगे दो चम्मच, एक चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे, ज़ीरा ऐड करेंगे इसमें हाफ़ चम्मच। तो बस इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो बस अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके डो तैयार कर लेंगे। तो बस डो हमारी बिल्कुल रेडी है। इसके ऊपर हम हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे और इसे कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे ताकि डो हमारी सेट हो जाए। तो यहाँ पे अब हमने लिया है एक बाउल और इसमें हम डालेंगे आलू। दो हमने नॉर्मल साइज़ के आलू लिए थे और इन्हें बॉयल करके बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया था। और यहाँ पे एक हमने नॉर्मल साइज़ की शिमला मिर्च ली है, इसे भी कट कर लिया है बिल्कुल छोटा छोटा। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं सुरख मिर्च और सब्ज़ मिर्च। एक हमने सुरख मिर्च ली थी और एक सब्ज़ मिर्च, दोनों को हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। और एक हमने प्याज लिया है नॉर्मल साइज़ का, इसे भी हमने बहुत बारीक चॉप कर लिया है। तो बस एक चम्मच हमने इसमें नमक ऐड किया है। चिली फ्लेक्स इसमें ऐड करेंगे हाफ़ चम्मच। अब हाफ़ चम्मच इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर, लहसुन पाउडर इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच और एक चम्मच ही हम इसमें अदरक का पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चिकन पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं है। तो बस इसे अब हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे हमने ली है सॉस। हमने मायोनीज़ और केचप को मिक्स करके एक सॉस रेडी कर ली है। तो बस ये सॉस अब हम इसमें ऐड करेंगे और फिर हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो बस ये देखिए हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे धनिया। फ्रेश हमने धनिया लिया है और इसे अच्छी तरह वॉश करके हम इसमें डाल रहे हैं। तो अब इसे अच्छी तरह फिर से मिक्स कर लेंगे। और बस अब ये देखिए फिलिंग हमारी बिल्कुल रेडी है और यहाँ डो भी हमारी बहुत अच्छी तरह सेट हो गई है। तो बस हमने हाथों को हल्का हल्का मैदा लगा लेना है और इसे निकाल लेंगे। और अब हमने इन्हें टू इक्वल पार्ट्स में कट करना है। और अब एक साइड इसकी उठाएंगे और इस तरह से पेड़ा बना लेंगे। और अब हम इसे बेल लेंगे और एक बड़ी रोटी बना लेंगे।
तो ये देखिए हमने इसे कितना बड़ा बेला है और अब हमने इसे कट करना है। ये हमने इसीलिए बड़ा बेला है ताकि हम इजीली इसे कट कर सकें। हमने इसे स्क्वायर शेप में कट करना है। तो बस ये देखें जो इसके एक्स्ट्रा एजेस हैं उसे काट लेंगे और स्क्वायर शेप दे देंगे एक। तो बस कट हमने कर लिया है। अब इसके एक्स्ट्रा जो पार्ट हैं वो उठा लेंगे। तो बस यहाँ साइड से थोड़ा सा सेट कर लेते हैं और स्क्वायर हमारा बिल्कुल रेडी है। तो बस अब हमने इसकी कटिंग करनी है। पहले हम इसे सेंटर से कट करेंगे। दोनों पार्ट्स को आप लोगों ने इक्वल कर लेना है किसी भी चीज़ से। तो बस ये देखिए हम इसी तरह अंदाजे से कट करेंगे इसे। और सेंटर से कट करने के बाद अब हमने इसे तीन पार्ट्स में कट करना है और ये भी आपने इक्वल करके ही कट करना है। तो बस ये देखिए अब इसी तरह से हम इसकी भी कटिंग करेंगे। और ये देखिए हमने इक्वल पार्ट्स में इन्हें कट किया है। तो बस अब हम स्पून से थोड़ी सी फिलिंग इसमें ऐड करेंगे। अगर हम ज़्यादा यूज़ करेंगे यहाँ पे तो ये अच्छी तरह बंद नहीं होंगे और ये खुल भी सकते हैं, जो हमारी फिलिंग है वो बाहर आ सकती है। अभी तो शायद ये बंद हो जाएंगे, लेकिन जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो फिलिंग सारी बाहर आ जाएगी, इसीलिए हमने थोड़ी फिलिंग लेनी है। तो बस इसे अच्छी तरह सेट करते हैं और अब हमने इसकी अपोजिट साइड्स को बाइंड कर देना है और ये एक समोसा की शेप में आ जाएगा। तो बस ये देखिए हम इसे अच्छी तरह सेट कर लेंगे और फिर इसे हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। तो बस ये देखिए हमने इसे अच्छी तरह सेट कर ली है। अब हमने एक फॉक लिया है और इस तरह से हम इसके एजिस को प्रेस करेंगे और इससे ये अच्छी तरह कवर हो जाएगा और फिलिंग हमारी बाहर नहीं निकलेगी। तो बस ये देखें एक हमारा समोसा बिल्कुल रेडी है। तो बस अब हम बाकी के Starters भी इसी तरह रेडी करेंगे। फिलिंग लेंगे और इसकी अपोजिट साइड्स को पकड़ के बाइंड कर देंगे। बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो बस ये देखिए इसे बाइंड करेंगे अब। तो बस अब हम इसे अच्छी तरह सेट करेंगे और फिर से हम वही प्रोसेस करेंगे। फॉक से इसकी साइड जो है इसकी एजिस इन्हें अच्छी तरह प्रेस करेंगे। तो बस ये देखें दूसरा Mini samosa भी हमारा बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे हमने छः समोसे तैयार किए हैं। देखिए इक्वल साइज़ के बने हैं और बिल्कुल परफेक्ट बन गए हैं। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं दो तरह के Starters. एक हमने Mini samosa शेप में बनाया है और ये शेप भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बस करना क्या है कि इसकी चारों अपोजिट साइड्स को पकड़ के आपस में कंबाइन करना है। तो ये देखिए इस तरह से इसके चारों साइड्स को हमने प्रेस कर लेना है और अच्छी तरह हम इसे सील कर देंगे। बहुत अच्छी तरह हमने इसे प्रेस करना है ताकि इसकी साइड्स जो हैं अच्छी तरह सील हो जाए और जब हम इसे फ्राई करें तो फिलिंग बाहर ना निकले। अगर ये अच्छी तरह बंद नहीं होंगी तो फिलिंग हमारी बाहर निकल सकती है। तो बस ये देखिए हमने इसके चारों एजिस को अच्छी तरह बंद कर दिया है। अब हमने इसके हेड को पकड़ना है और हल्का सा इसे राउंड कर देना है। तो बस ये देखिए न्यू शेप स्टार्टर की बिल्कुल रेडी है। तो इसी तरह हम बाकी की भी तैयार कर लेंगे।
तो बस ये देखें हमारी एक कप डो में ये बारह Starters बन के रेडी होंगे। तो बस अब हमने करना क्या है कि इन्हें डीप फ्राई करना है। उसके लिए हम लेंगे एक कढ़ाई में ऑयल। ऑयल को हमने अच्छी तरह गर्म कर लेना है। तो बस ये देखें यहाँ पे हमने ऑयल को बहुत अच्छी तरह गर्म कर लिया है और अब हम इसमें डाल रहे हैं अपने Mini samosas और इन्हें हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। और हमने इन्हें डिस्टेंस पे डालना है ताकि ये साथ ना जुड़ें और अच्छी तरह ये फ्राई हो जाएं। तो बस ये देखिए समोसे हमारे बिल्कुल रेडी हैं। हमने इन्हें बहुत अच्छी तरह फ्राई किया है मीडियम फ्लेम पे और ये टूटे भी नहीं हैं, ना ही फिलिंग बाहर निकली है। तो बस अब हम इसे निकाल लेते हैं। और ये देखिए इनका कलर कितना प्यारा आया है, लाइट गोल्डन सा। तो बस अब हम सारे Starters निकाल लेते हैं। और ये देखिए ये देखने से ही बहुत क्रिस्पी लग रहे हैं। तो बस इसी तरह हम बाकी के भी फ्राई करते हैं। तो बस इसी तरह गर्म ऑयल में इसे डालेंगे। तो बस ये देखें ये भी बिल्कुल रेडी हैं। इन्हें भी हमने अच्छी तरह फ्राई कर लिया है और इनका भी बहुत प्यारा लाइट गोल्डन सा कलर आया है। हमने इन्हें ज़्यादा मिक्स नहीं किया। तो बस इसे भी डिश आउट करते हैं अब। तो बस ये देखें Starters हमारे बिल्कुल रेडी हैं। दो तरह के हमने बनाए हैं और दोनों ही बहुत अच्छे बने हैं। ये बहुत क्रिस्पी लग रहे हैं देखने से। और ये देखें जितने ये बाहर से क्रिस्पी हैं अंदर से ये उतने ही सॉफ्ट हैं और अच्छी तरह कुक भी हो गए हैं। और ये बहुत डिफरेंट रेसिपी है। इस तरह के Starters आपने पहले नहीं खाए होंगे कभी भी। तो बस आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखें दूसरे भी हम आपको खोल के दिखाते हैं। और ये देखें ये कितने क्रिस्पी बने हैं। जितने ये बाहर से क्रिस्पी हैं अंदर से उतने सॉफ्ट और चीज़ी हैं। तो ये देखें कितने मज़े के लग रहे हैं। तो बस ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you, take care, अल्लाह हाफिज़।